मंत्री मंडल के मेरे सहयोगी शिमान राजनाज जी, चीफ अब डिफेंज स्टाफ जन्रल बिपिन रावज जी, सेना के तीनों अंग्यों के प्रमूख, भारत सरकार के सभी उपस्तित उच्चादिकारी, उद्योग जगत के सभी साथी, नमस्कार, मुझे खुशी है कि भारत में रक्षा उत्पादन से जुड़े हुए सभी एहम स्टेक होल्डर्स, आज यहां मौझूद है, इस सेमिनार के आयोजन के लिए रक्षा मंत्री राजनाज जी और उनकी पूरी टीम को मैं बहुत बहुत बधाई देता हूँ, आज यहां हो रहे इस मंत्थन से जो परणाम मिलेंगे, उनसे रक्षा उत्पादन के खेतर में आत्म निर्भरता के हमारे प्रयासों को अवश्य बल मिलेगा, गती मिलेगी, और आप सबने जो सुझाओ दिये हैं, आज आपने एक सामुईक मंत्थन किया है, वो अपने आप में आने वाले दिनों के लिए बहुत उपकारक होगा, मुझे इस बात की भी खुशी है, कि रक्षा मंत्री सिमान राजनाज जी इस काम के लिए मिशन मोड में पूरी तरह से जुटे हुए हैं, मुझे भी स्वास है, कि उनके इन अथक प्रयासों के कारण बहुत ही अच्छे परणाम मिलना निश्चीत है, कि भारत कई सालों से दुनिया के सबसे बड़े डिफेंस इंपोर्टर्स में एक प्रमुक देश रहा है, जब भारत आजाद हुआ था, उस समय रक्षा उत्पादन के लिए भारत में बहुत सामर्थ था, उस समय भारत में सो साल से अधिक समय से स्थापित रक्षा उत्पादन का इको सिस्टिम था, और भारत जैसा सामर्थ और पोटेंशल बहुत कम देशों के पास था, लेकिन भारत का दुर्भाग्य रहा कि दसकों तक इस विशय पर उतना ध्यान नहीं दिया गया, जितना देना चाहिए था, एक प्रकार चे रूटीन एक्सेसाइज बन गया, कोई गंबीर प्यास नहीं किये गए, और हमारे बाद में शुरुवात करने वाले अनेक देश भी, पिछले पचांस सान में हम से बहुत आगे निकल गए, लेकिन अब स्थिती बदल रही है, पिछले कुछ वर्षों में आपने अनुभव किया होगा, कि हमारा प्रयास इस सेक्टर से जुड़ी सभी बेडियां तोड़ने का एक निरंतर प्रयास है, हमारा उदेश है कि भारतिय में मैनुफेक्टिरिंग बढ़े, नई टेकनोलोजीज का भारत में ही विकास हो और प्रयावेट सेक्टर का इस विशेश खेतर में अधिक तम विस्तार हो, और इसके लिए लाइसेंसिंग प्रक्रिया में सुधार, लेवल प्लेइंग फिल्ड की तैयारी, एक्सपोर्ड की प्रक्रिया का सरली करण, आफसेट के प्रावधानों में सुधार, ऐसे अनेक कदम उठाए गए हैं। साथियों, मेरा मानना है कि इन कदमों से भी अधिक महत्वपूर्ण है, रक्षाक शेतर में, देश में एक नई मानसिक्ता हम सब अनुभव कर रहे हैं। एक नई मानसिक्ता का जन्म हुआ है। आधुनिक और आत्म निर्भर भारत के निर्मान के लिए रक्षाक शेतर में आत्म विश्वास की भावना अनिवारिया है। बहुत लंबे समय से देश में चीफ अब डिफेंस टाप की निवक्ति पर विचार किया जा रहा था। लेकिन निर्णय नहीं हो पा रहा था। यह निर्णय नए भारत के आत्म विश्वास का प्रतीख है। बहुत लंबे समय तक रक्षा उत्पादन में विदेशी निवेश की अनुमती नहीं थी। स्रते अटल जी की सरकार के समय यह नई पहल की शुरुवात हुई थी। हमारी सरकार आने के बाद इसमें और सुधार किये गए और अब पहली बार इस सेक्टर में 74% तक FDI आटमेटिक रूट से आने का रास्था खोला जा रहा है। यह नए भारत के आत्मविश्वास का परणाम है। दसकों से औरिनन्स कारखानों के सरकारीवी भावगों की तरह ही चलाया जा रहा था। एक सीमीत वीजन के कारण देश का नुक्षान तो हुआ ही। वहाँ जो काम करने माले लोग थे, जिनके पास टालेंट थी, कमिक्मेंट था, मेंती थे। यह हमारा भहुती अनुभव से संपन्न, हमारा जो मेहनत करने वाला स्रमिक वर्ग महा जो है, उनका तो भहुत नुक्षान हुआ। जिस सेक्टर में करोडों लोगों के रोजगार के आउसर बन सकते थे, उसका इको सिस्टिम बहुती सिमीत रहा। अब ओर्डिनन्स कारखनों का कॉर्परिटाइजेशन करने की दिशा में हम आगे बढ़ रहे हैं। इस प्रकिया के पुरा होने पर स्रमीकों और सेना दोनों को बल मिलेगा। यह नए भारत के आत्म विश्वास का प्रमान है। साथियों, रक्षा उत्पादन में आत्मनिर्भरता को लेकर हमारा कमिट्मेंट सिर्फ बाचित में या फिर कागजों तक ही सिमीत नहीं है। इसके कार्या नवेन के लिए एक के बाद एक ठोस कदम उठाए गए है। CDS के गठन के बाद सेना के तीनों अंगों में प्रोकर्मेंट्स पर समर्वे बहुत भैतर हुआ है। इससे डिफेंस इक्विमेंट्स की खरीद को स्केल अप करने में मदद मिल रही है। आने वाले दिनों में डोमेस्टिक इंडस्ट्री के लिए ओर्डर्स का साइज भी बढ़ने वाला है। यह सुनिशित करने के लिए रक्षाम मंत्रा लह के कैपिटल बजेट का एक हिस्सा अब भारत में बने उपकरणों के लिए अलग से रख दिया गया है। हाल में आपने देखा होगा कि 101 डिफेंस आइटम्स को पूरी तरह से गरेलू खरीत के लिए सुरक्षित कर दिया गया है। आने वाले दिनों में इस लिस्ट को और व्यापक बनाये जाएगा। इसमें और आइटम्स जुड़ते रहेंगे। इस लिस्ट का उदेश आयात को रोकना मात्र नहीं है। बलकि भारत में उद्योगों को प्रोजसाहित करने के लिए ये कदम उठाया गया है। इससे आप सभी साथियों को, चाहे वो प्राइविट सेक्टर हो, पॉब्लिक सेक्टर हो, एमसमी हो, स्टार्ट अप हो, सभी के लिए सरकार की भावना और भविश की संभावना अब आपके सामने ब्लैक एंड वाइट में क्लियर है। इसके साथ हम प्राकॉर्मेंट प्रक्रिया को स्पीड अप करने के लिए, टेस्टिंग की विवस्ता को स्टीम्लाइन करने के लिए, और qualitative requirements को rationalize करने के लिए भी लगातार काम कर रहे हैं और मुझे खुशी है किन सभी प्रयासों को सेना के तीनों अंगों का बहुती coordinated रूप में बहुती सयोग है एक प्रकार से प्रोयक्टिव भूमी का है साथियों आधुनिक उपकरणों में आत्मनिर्फरता के लिए टेक्नोलोजी अप्ग्रेडेशन जरूरी है जो उपकरण आज बन रहे हैं उनका नेज जनरेशन तयार करने पर काम करना भी आवशक है और इसके लिए डियारडियों के अलावा प्रावेट सेक्टर में और एकडेमिक इंस्टिउशन में भी रिसर्च और इनेवेशन को प्रोचसाहित किया जा रहा है टेक्नलोजी ट्रांसफर की सुवीधा से हट कर फोरेंट पार्टर्स के साथ जोईंट बेंचर्स के माध्यम से को प्रोडक्शन के मोडल पर बल दिया जा रहा है भारत के market size को देखते हुई है हमारे foreign partners के लिए अब भारत में ही production करना सबसे उत्तम विकल्ब है साथियों हमारी सरकार ने शुरू से ही reform, perform and transform इस मंत्र को लेकर के हमने काम किया है red tipism कम करना और red carpet बिशाना यही हमारा प्रयास रहा है ease of doing business को लेकर 2014 से अब तक जो सुधार किये गहें उनका परणाम पूरे विश्वने देखा है intellectual property, taxation, insolvency and bankruptcy यहां तक की space और atomic energy जैसे बहुत कठीन और जटिल ऐसे जो विशे माने जाते हैं, उन विश्वों पर भी हमने reforms करके दिखाए है और आप तो अब भली-भली जानते हैं, पिछले दिनों labor laws में reforms का सिलसिला भी लगा अतार जो शुरूआ है चल रहा है कुछ साल पहले तक इस प्रकार के विश्वों पर सोचा भी नहीं जाता था और आज ये reforms जमीन पर उतर चुके हैं reforms का ये सिलसिला थमने वाला नहीं है हम आगे बढ़ते ही जाने वाले हैं और इसलिए न थमना भी है और न थकना भी है, न मुझे थकना है न आपको थकना है हमें आगे भी आगे बढ़ते रहना है और हमारी तरब से मैं आपको बताता हूँ यह हमारा commitment है साथियों जहां तक infrastructure की बात है जो defense corridor पर तीजी से काम चल रहा है उत्तर प्रदेश और तमिलाड सरकारों के साथ मिलकर state of the art infrastructure तयार किया जा रहा है इसके लिए आने वाले पांच सालों में बीस हजार करोड रुपिये के निवेश का लक्ष रखा गया है MSME और स्टार्ट अप से जुड़े एंटरपाइड लीडर्स को प्रोसाइद करने के लिए IDES की जो पहल की गई थी उसके भी अच्छे परणाम मिल रहे है इस प्लेटफॉर्म के माध्यम से पचांस से अधिक स्टार्ट अप्स ने सैन्य उप्योग के लिए टेक्नलोजी और प्रोड़क्स को विख्षित किया है साथियो मैं एक और बात आपके सामने खूले मन से रखना चाहता हूँ आत्म निर्भर भारत का हमारा संकल्प इन्वर्ड लुकिंग नहीं है ग्लोबल एकोनोमी को जादा रेजिलियंट जादा स्टेबल बनाने के लिए विश्व में शान्ति के लिए एक सक्षम भारत का निर्मान ही इसका लक्षा है यही भावना डिफेंस मैनुफेक्टरिंग में आत्म निर्भरता के लिए भी है भारत में अपने कई मित्र देशों के लिए रक्षा उपकरान का एक भरोसे मन सप्रायर बनने की शमता है इससे भारत की स्ट्रेजिक पार्टर्शिप को और बल मिलेगा और हिंद महसागर शेत्र में भारत की नेट सेकुरिटी प्रोवैडर की भूमिका और सुद्रध होगी सरकार के प्रयास और प्रतिवद्धता आप सभी के सामने है अब आत्म निर्भर भारत के संकल्प को हमें मिल करके हमें मिल करके इसे सिद्ध करना है चाहे private sector हो या public sector हो या फिर हमारे foreign partners आत्म निर्भर भारत सभी के लिए win-win संकल्प है इसके लिए आपको एक बहतर ecosystem देने के लिए हमारी सरकार प्रतिवद्ध है यहाँ आपकी तरफ से जो भी सुझाव आये हैं वे बहुत ही उप्योगी सिद्ध होने वाले हैं और मुझे बताया गया है कि defense production and export promotion policy का draft सभी stakeholders के साथ साजा किया गया है आपके feedback से इस policy को जल से जल लागू करने में मदद मिलेगी यह भी जरूर रही है कि आज का यह seminar एक one time event न रहे बलकि आगे भी ऐसे आयोजन होते रहें इंडिस्ट्री और सरकार के बीच लगातार विचार मवमर्श और feedback की स्वाभावी culture बननी चाहिए मुझे विश्वास है कि ऐसे सामोहिक प्रयासों से हमारे संकल्प सिद्ध होंगे मैं फिर एक बार आप सबने समय निकाला आत्म मेरे भारत बनाने के लिए आत्म विश्वास के साथ आप जूटे मुझे विश्वास है कि आज जो संकल्प हम सब ले रहे हैं इसको पूर्ण करने में हम सब अपने अपनी जिम्मेबारी बहुत अच्छे धंग से निभाएंगे मैं फिर एक बार आप सभी को बहुत बहुत शुब कामनाई देता हूँ बहुत बहुत धन्यवाद